खुशिया बनाईए, फटाके फोडिये, मिठाईया खाईए क्यों? क्योंकि टीम इंडिया T20 वर्ल्ड कप 2024 जीतने से सिर्फ एक कदम दूर है क्योंकि इस वर्ल्ड कप की सबसे अच्छी बताई जाने वाली टीम इंग्लेंड को शिकस्त देकर भारती टीम ने फाइनल में अपनी जगा बना ली है मुकाबले में बारिश का साया था वैसे बारिश तो इंडियन टीम को पसंद थी क्योंकि अगर पूरे मुकाबले में बारिश होती तो इंडिया सीधे फाइनल के लिए क्वालिफाई कर जाती लेकिन फिर एक तमगा लग जाता कि समी फाइनल बिना खेले टीम इंडिया फाइनल में पहुच गई लेकिन अब कुछ और हुआ, अब ना सिर्फ इंडियन टीम में समी फाइनल मुकाबला खेला, बलकि उसे शांत से जीता हिंदुस्तान के ग्यारा युद्धाओं ने गयाना में इंग्लेंड की टीम को चारो खाने चित कर दिया शुर्वात में कप्तान रोहित शर्मा, सूरिकुमार यादव, हार्दिक पंडिया, इन सब में मिलकर हिंदुस्तान को, टीम इंडिया को एक सम्मान जनक टोटल तक पहुँचाया विराट कोली जल्दी पवेलियन लोटी, रिशपंत भी वो कमाल नहीं कर पाए, शिवम दुबे भी पहली ही गेंद पर आउट होकर वापस चल दिये लेकिन इसके बावजूद, इंडियन टीम एक विशाल स्कोर तक पहुची 20 ओवर में इंडियन टीम ने साथ विकेट के नुकसान पर 171 रन बनाए, इंग्लेंड को टार्गेट दिया 172 रनों का 2022 T20 वर्ल्ड कप के समी फाइनल में भी कुछ ऐसा ही हुआ था लेकिन वहाँ पर कोई भी भारती गेंद बाज विकेट लेने में सफल नहीं हो पाया था लेकिन आज साल दूसरी थी, जगह दूसरी थी और रात दूसरी थी यही वज़े है कि टीम इंडिया के स्पिनर अक्षर पटेल ने भारती टीम को पहली सफलता दिलाई और अक्षर ने जो शुरुवात की उसे अंजाम तक भारती टीम के बाकी गेंद बाजों ने पहुँचाया अक्षर पटेल को साथ मिला कुलदीप यादव का कुलदीप यादव और अक्षर पटेल ने शानदार गेंद बाजी की जिसकी बड़ालत हिंदुस्तान वर्ल्ड कप 2024 के फाइनल्स तक पहुच चुका है अब बस इंडियन टीम को एक फाइनल मुकाबले में अफरीका को मात देनी है और बार्बर डॉस में भारती टीम इतिहास बनाने में सफल हो जाएगी खैर समी फाइनल मुकाबले में किस बल्लेबाज ने कितने रन बनाए सबसे पहले आपको वो दिखाते हैं टीम इंडिया के लिए सबसे जादा रन कप्तान रोहित शर्मा ने बनाए कप्तान रोहित ने 49 गेंडों पर 57 रन की पारी खेली इस दोवान उनके बल्ले से 64 और 26 आए रोहित का स्ट्राइक रेट 146.15 का था इसके अलावा सूरी कुमार यादव ने 36 गेंडों पर 47 रन की पारी खेली सूर्या ने 4 चौके और 26 लगाए और उनका स्ट्राइक रेट 130.56 का था इसके अलावा हार्दिक पंडिया ने 13 गेंडों पर 23 रन की पारी खेली जिसमें उनके एक चौका और 26 लगाए इस दोड़ान हार्दिक का स्ट्राइक रेट 176.92 का था साथ ही रविन्र जडेजा ने 9 गेंडों पर नाबाद 17 रन की पारी खेली और उसमें 2 चौके लगाए रविन्र जडेजा का स्ट्राइक रेट 188.89 का था तो वही अक्षर पटेल ने 6 गेंडों पर 10 रन बनाए और उनका स्ट्राइक रेट 166.67 का रहा बल्ले बादों के बाद गेंडबादों की बारी आई और गेंडबादों ने भी खूब तूफान मचाया शुरुआती ओवर्स में ऐसा लगा कि कहीं 2022 की वो रात रिपीट ना हो कहीं हिंदुस्तान 10 विकेट से मुकाबला हार ना जाए लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि गेंडबादों ने आज कुछ और ही ठान कर रखा था गेंडबादों ने शांदा कदर्शन किया अक्षर पटेल की बात करें तो अक्षर पटेल ने चार ओवर में 23 रंदे कर 3 विकेट जगके तो वही कुलदीप यादव ने चार ओवर में 19 रंदे कर 3 विकेट लिए इसके अलावा जस्पीद बूमरा को भी सफलता मिली टीम इंडिया अब T20 वर्ल्ड कप जीतने से सिर्फ एक कदम दूर है उमीद है कि जैसा BCCI के सेक्रेटरी जैशा ने राजकोट में कहा था कि रोहित चर्मा की कप्तानी में बार्बर डॉस में तिरंगा शान से जरूर लहराएगा उमीद करते हैं कि T20 वर्ल कप 2024 के फाइनल में ऐसा ही हो और 2007 के बाद 2024 में हिंदुस्तान T20 वर्ल कप जरूर जीते